आज भारत के हर शहरों में आपको हजारों होटल्स मिल जाया करेंगे लेकिन आजादी के पहले भारत में हर बड़े होटलों पे अंग्रेज्यों का कब्जा हुआ करता था और यहीं पर नाम आता है मोहन सिंग उबरॉय का जिनने भारत का father of hotel industry भी कहा जाता है जिन्होंने सुर्फ 25 रुपए से अपने सफर की शुरुवात किया और आज उनके उबरॉय होटल दुनिया के top 10 होटल में से एक हैं फिर चाहे वो डैली का five star hotel हो, जैपूर का उबरॉय राजविलाज हो या फिर साओधी अरबिया के मदीना में उबरॉय होटल हो यह होटल दुनिया के सबसे बहतरीन और खुबसूरत होटल में से एक होते हैं शिमला के एक होटल में कैशियर की नौकरी से शुरुवात करने वाले मोहन सिंग उबरॉय के पास आज 32 से ज़्यादा लगजरी होटल हैं साथ देशों के अंदर उनके पास दो दो river cruise हैं इसके साथ ही उनके पास trident group है जिसमें करीब 10 से ज़्यादा hotels हुआ करते हैं इनका उबरॉय Center for Learning and Development Asia के सबसे बड़े hospitality education में से एक माना जाता है इस वीडियो में आज हम बात कर रहे होंगे कि किस तरीके से मोहन सिंग उबरॉय ने उबरॉय ग्रुप की शुरूआत किया और कैसे इतने बड़े तक पहुचाया इसके साथ ही हम उनके कुछ secret जान रहे होंगे कि कैसे hospitality industry को run किया जाता है और hotels कैसे successful होते हैं तो दोस्ता है इस वीडियो को शुरू करते हैं कि कमपनी भी बंद हो जाती है और उनकी job हाथ से चली जाती है उसे बीच एक बार मोहन सिंग ने अकबार में पढ़ा कि शिमला में एक सरकारी नौकरी का पत खाली है जिसके लिए वो अपनी मास से 25 रुपे लेके वो शिमला चले जाते हैं शिमला जाने पे वो कई बार कोशिश करते हैं लेकिन वो job उनको नहीं मिलती है और कुछ दिन शिमला में समय बिताने के बाद उनकी नजर सेसिल होटल पे पढ़ती है जो कि एक बेहत आलिशान होटल हुआ करता था वो सीधा होटल में घुसते हैं और जाते हैं मैनेजर से बात करते हैं कि उन्हें किसी तरग से कोई भी job मिल जाए और उनको अपनी सबसे पहली job वहीं पे मिलती है 50 रुपे तनका पे उनको एक cashier की job मिल जाती है मोहन सिंग ओबरॉय एक बेहत ही इमांदार इंसान थे और उन्होंने बेहत इमांदारी से अपने काम को करना शुरू किया जिसके बाद होटल मैनेजर ने खुश होके उनको कई सारे कामों में भी लगाया और इसी में 7 साल बीच जाते हैं और साल 1929 में होटल के मैनेजर अंस क्लार्क ने अपना एक छोटा सा होटल खरीदा शिमला में ही और उस होटल का नाम उन्होंने काटन होटल रखा जिसका मैनेजर उन्होंने मोहन सिंग ओबरॉय का बनाया इसके एक साल बाद क्लार्क छुटिया मनाने वापस अपने परिवार के साथ इंग्लेंड जाते हैं और अब होटल की पूरी जिम्मदारी मोहन सिंग ओवरॉय के उपर आ जाती है मोहन सिंग ओवरॉय अब तक होटल की बिजनस को बहुत अच्छे से समझ चुके थे और उन्हें पता चल चुका था कैसे होटल की occupancy को डबल करना है उन्होंने कार्टन होटल की occupancy को डबल कर दिया और revenue को भी डबल कर दिया इसके बाद जब Clark वापस लोट के आते हैं तो उन्होंने जब होटल का पूरा structure और revenue देखा तो वो काफी ज़्यादा प्रभावित हुए Overoy से इसके कुछ समय बाद Ernst Clark ने decide किया कि वो पूरी तरीके से England जाके रहना चाते थे जिसके बाद उन्होंने मोहन सिंग Overoy को एक proposal दिया कि आप 25,000 रुपे में ये होटल खरीद ले मोहन सिंग Overoy को ये proposal बहुत पसंद आता है क्योंकि जिस होटल में उन्होंने काम किया है अब वो उसी होटल को खरीदने वाले थे उन्होंने अपनी बीवी के कुछ गहने बेचे उन्होंने जाके अपनी जितनी भी प्रॉपटी थी वो सब बेचा लेकिन उन्होंने 25,000 रुपे नहीं जोड़ पाए और इसके बाद वो Clark के पास आते हैं और कहते हैं कि ये मैं इतने पैसे नहीं जोड़ पाया आप होटल किसी और को बेज दीजिए लेकिन Clark उनके काम से इतने प्रभावित थे उन्होंने कहा कि तुम धिरे धिरे करके पैसा मेरे पास England बेज देना और साल 1934 तक जब उन्होंने फाइनल पूरा पैसा दे दिया इसके बाद होटल कार्टन के मालिक मोहन सिंग उबरॉय बन जाते हैं इसके बाद उबरॉय ने होटल कार्टन का नाम बदला और उन्होंने Clark के सम्मान में होटल का नाम रखा The Clark Hotel कुछी समय के बाद होटल Clark शिमला के सबसे बड़े होटल में से एक शुमार हो गया और यहाँ पे मोहन सिंग उबरॉय ने अब जहाँ पे उन्होंने सबसे पहले जॉब किया था सेसिल होटल उस होटल को भी उन्होंने खरीद लिया और अब वो दो होटलों के मालिक हो चुके थे इसके कुछ समय बाद कुलकता में एक बड़ी महमारी फैस्दी है कॉलरा की जिस वज़े से होटल इंडस्टी बहुत बुरी तरीके से प्रभावीत होई और कई सारे होटल बंध होने की कगार पे आ गए उसी समय कुलकता में एक काफी बड़ा होटल बिकने की कगार पे था दे ग्रैंड होटल जिसमें करी 500 कमरे हुआ करते थे मोहन सिंग ओबरॉय ने इसको लीस पे करी 20 सालों के लिए खरीदा और इसके बाद साल 1946 में उन्होंने ओबरॉय पाम बीच होटल भी शुरुआत किया और साल 1947 में भारत जब आजाद होता है उसके बाद भारत में होटल काफी कम हुआ करते थे भारत में कोई भी पाई विस्टार होटल नहीं हुआ करता था यहाँ पे मोहन सिंग ओबरॉय भारत के बिजनस को समझ रहे थे वो ये देख रहे थे कि बाहर से टूरिस्ट भारत में आते हैं जिनको अच्छी सुच्दा नहीं मिलती है और यहीं से उन्होंने अपनी पहली ट्रेवल कंपनी भी शुरू किया जिसका नाम था मर्कुरी ट्रेवल्स जिसमें वो बाहर से आने वाले टूरिस्ट को फ्लाइट से लेके अकुमोडेशन तक सारी हेल्प किया कर रहे थे मोहन सिंग ओबरॉय अपने कस्टमर्स को एक अलग एक्स्पिरियंस देना चाते थे जिस वज़े से महाराजा हरी सिंग के होटल को खरीदा इसके बाद मोहन सिंग ने रेलाइस किया कि भारत में जितने बी फ्लाइट सोड़ा करती है उनमें अच्छा फूड नहीं मिला करता है जिसके बाद साल 1969 से उन्होंने अपने केटरिंग शर्विस भारत के फ्लाइट्स में शुरू किया जहां पर वो इंटरनेशनल लेवल का खाना अपने कस्टमर्स को प्रोवाइट कर रहे थे जिस वजह से भारत की फ्लाइट्स में एक नए तरीके का लोगों को अनभव मिलने लगा और जितने भी ट्रैवलर्स फ्लाइट्स से भारत आया करते थे उनको अच्छा फूड उन्होंने देना शुरू कर दिया यह भारत का 1960 का वो दर्शक था जब भारत में कोई भी 5-star hotel नहीं हुआ करते थे और यहीं पर मोहन सिंग उबरॉय ने भारत का सबसे पहला 5-star hotel डैली में खोला जिसका नाम उन्होंने ओबरॉय होटल रखा इस 5-star hotel में करीब 5 restaurants, 2 bar, health club, swimming pool और full AC हुआ करता था यह भारत का सबसे पहला 5-star hotel बना और इसके बाद मोहन सिंग ने भारत के बाहर भी कई सारे hotels खोलने शुरू किये उन्होंने देखा कि palaces को काफी easily convert किया जा सकता है hotels में जिसकी demand भी market में काफी जादा है जिस वज़े से उन्होंने कलकत्ता में The Oberoi Grand खोला, इसके साथ ही उन्होंने काईरो में The Historic Mina House खोला, इसके साथ ही उन्होंने Australia में The Winson नाम का एक बड़ा hotel बनाया 1980 के दशक में Mohan Singh Oberoi के बेटे Bicky Oberoi इस बिजनस को समझालते हैं और उन्होंने भारत के बिजनस में कई सारी कम्यां देखिए, उन्होंने रियलाइस किया कि भारत के जो पड़ोसी देश हैं उन्होंने tourism industry को बहुत ही बखुभी समझा है और उन्होंने बहुत सारे airports और अपने countries में बहुत सारे tourism sports बनाये हैं जिस वज़ा से भारत तो आते हैं लेकिन वो भारत से भारत के nearby countries में अब ज्यादा जाने लगे हैं जैसे कि Indonesia, Egypt, Sri Lanka, Nepal इन countries में अब जाना शुरू हो चुके हैं तो बिकी ओबरॉय ने इन countries में अपना network बनाना शुरू किया और उन्होंने इंडोनेशिया, Australia, Nepal, Egypt, Sri Lanka, Iraq और Singapore जैसे countries में अपने ओबरॉय होटल बनाने शुरू किये ताकि अगर tourist भारत भी नहीं आता है किसी और countries में भी जाता है तो उनको वहाँ पे भी ओबरॉय होटल का वही luxury treatment मिला जा सके यहाँ पे अप सबसे बड़ा question उठता है कि इतने कम सालों में इतने सारे hotels कैसे ओबरॉय ग्रूप ने खोले तो इनके कुछ business के secrets है Mohan Singh ओबरॉय हमिशा believe किया करते थी कि आपको हमिशा business पे cost cut नहीं करना है आपको wastage cut करना है क्योंकि अगर आप cost cut करते हैं तो या तो आपका जो भी guest आ रहा है वो से suffer करेगा या तो आपके employee suffer करेंगे आपको wastage हटाना है और यही करके उन्होंने बहुत सारे wastage अपने hotel industry से खतम कर दिये जिस वज़े से वो कम पैसो में एक अच्छा solution अपने customers को देना शुरू कर चुके थे और इसके बाद इनकी strategy 2 आती है जिसमें वो कहते हैं कि अपने customer को आप कुछ भी खिलाते हैं या कोई भी treatment देते हैं उसकी आप details उसको बहुत ही detail में बताईए जैसे कि अगर customer को एक omelette ही चाहिए तो उस omelette को बनने के बाद उसमें हर एक details customer को पता होनी चाहिए इसमें क्या क्या ingredients पड़ा है या आप customer को कोई भी spa देते हैं तो उसकी भी सारी details customer को पखू भी आपको बताना जरूरी है भले customer को सुनना हो चाहिए उसे नहीं समझना हो इसके साथ ही इनका third principle ये कहता है कि आपको हमेशा ये ने सबजना है कि आप market में सबसे best हो आपको हमेशा और better करते जाना है जब भी आपके पास कोई guest आता है तो आपको उसको better से better treatment करना है इसके साथ ही customer को क्या problem हो रही है उसको analyze करके next customer के आने से पहले आपको वो feedback को resolve कर देना है और यहीं पे इनका fourth principle आता है service पूरा hospitality industry सर्विस पे ही dependent है अब जिस तरीके से hotel का staff guest को treat करेगा उसी तरीके से probability बनेगी कि guest अगली बार आपके hotel में आएगा या नहीं आएगा मौहल सिंग उबराय का हमेशा कहना है कि customer हर एक चीज नोटिस करता है भले वो उस पर कुछ बोले चाहे ना बोले आप कितना politely अपने customer से बात कर रहे हैं यह सबसे important है आप कितना generous है अपने customer के प्रती यह बहुत important रहता है इसके साथ ही जब customer आपके hotel में आते है तो उसको कुछ fix चीज़े चाही होती है जब hotel आ रहा है या airport से तो उसको accommodation मिल जाए रास्ते का इसके साथ ही उसको एक अच्छा खाना मिलना चाहिए ताकि उसको एक अच्छी नीद आए इसके साथ ही उनका मानना था कि bed बहुती proper होना चाहिए bed की काफी ज़दा साफ सफाई होनी चाहिए क्योंकि अगर customer को एक अच्छी नीद आती है तो ही customer का review आपको अगले दिन अच्छा मिलेगा यहां बुनका ये भी मानना था कि customer की हर एक demand को जरूर से जरूर पूरा करना चाहिए अगर वो एक valid demand है तो customer जो भी मांगे आपको वो बहुत ही politely provide करना है और यही Oberoi Group की बहुत ही खासियत है वो अपने hospitality के लिए काफी ज़्यादा famous है Oberoi Group में आपको काफी high charges hotels के मिलेंगे लेकिन ये बहुत ही premium customers को अपने serve किया करते है इनके customer अगर एक बार Oberoi Hotel में आ जाते हैं तो वो बार बार कहीं भी जाता है तो वो Oberoi Hotel ही choose करता है क्योंकि इनकी service बहुत ही शांदार है ये बहुत ही politely अपने guest से बात करते है एक बार guest आ गया तो फिर वो हमेशा ही इनका होके रह जाता है क्योंकि वो इतनी अच्छी service देते हैं guest को भगवान के तरह ये माना करते हैं यही कुछ इनके secrets रहे हैं इस वज़े से ओवरोई ग्रूप अज पूरे इंडिया और दुनिया के बहुत सारी countries में फैल चुका है जब ओवरोई ने जैपुर में Grand Village Hotel खोला था उस समय ये दुनिया का टॉप नंबर वन पे होटल था दो सालों तक और उस समयन का ये मानना था कि हमेशा हमको और पेटर करते जाना है यहाँ पे ओवरोई ग्रूप यहाँ तक ध्यान देता है कि उनके होटल का जो स्ताफ है उसके यूनिफॉर्म कैसे हैं उसके शूस कैसे हैं अगर कमरे में एश्ट्रे भी रखा है सिग्रेट बुझाने के लिए तो वो भी बिल्कुल प्रॉपर साफ सफाई के साथ होना जिये क्योंकि कस्टमर उसको नोटिस जरूर करता है यह सारे कुछ सीक्रेट्स इनके रहे हैं इनके कमपनी में जिस वज़े से ये इस बिजनस को काफी आगे लेगा है यहाँ पर मोहन सिंग उबरॉई में एक और बहुती खासियत थी वो अपने बहुत सारे एंप्लोई को नाम से जाना करते थे उनको यह कहना था कि अगर आपके अपने लोगों का ध्यान नहीं रखते हैं कश्टमर को जितना बेटरम सेटिस्वाई करेंगे उतना ज्यादा कश्टमर का दोबारा आने का चांसे बढ़ जाएगा और इसी एक सीक्रेट फॉर्मुला के वज़े से उन्होंने इतना बड़ा ओबरॉई ग्रूप बनाया आप कमेंट उप्शन में लिखके बताए कि आपको भारत का सबसे अच्छा होटल कौन सा लगा करता है अगर आपको ताज होटल लगेगा क्योंकि डाटा ग्रूप ने इसे बहुत बड़ा होटल भारत को उस समय बनाया जिस समय भारत में अच्छे होटल नहीं हुआ करते थे अगर आपको ताज ग्रूप पे भी एक केस स्टड़ी चाहिए तो आप कमेंट उप्शन जरूर लिखके बता सकते हैं वीडियो अच्छी लगिए तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा आप कमेंट उप्शन में अपनी बिजनस लर्णिंग जरूर लिखके बताईएगा और चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं